आज Friction स्टार्ट करेंगे हम, ठीक है? तो <clears throat> स्टार्ट करें, कुछ पूछना है? जब Friction पढ़ाएंगे तो Friction में फिर क्वेश्चन वही आएंगे, तो वो दोबारा आ जाएगा। ओके, तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Friction, ठीक है। देखो Friction होता क्या है, जरा समझने की कोशिश करिएगा। जनरली, जनरल बोलचाल की भाषा में हम जानते हैं कि दो सरफेस के बीच एक ऐसा फोर्स जो एक दूसरे के मोशन को अपोज करें, उन्हें हम Friction कहते हैं, जनरली हम जानते हैं। अच्छा, हमने कैसे एक्सपीरियंस किया कि Friction होता है? देखिए, हमने क्या किया, एक सरफेस पे कोई हमने बॉडी रखी, हमने एक बॉडी रखी और बॉडी का वेट नीचे की ओर एक्ट करता है, हम जानते हैं, और एक रिएक्शनरी फोर्स इसके ऊपर ऊपर की ओर एक्ट करता है, हम जानते हैं। हमने इस पे क्या किया, एक फोर्स लगाया। अच्छा, चूंकि रेस्ट में है तो फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन कहता है कि body is rest and it will remain in the state of rest जब तक कि उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई न करे। तो हमने कहा ठीक है, इस पर एक, एक एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई कर लेते हैं। तो हमने वन न्यूटन का फोर्स इसमें अप्लाई किया। तो according to again Newton's first law of motion, जब हमने फोर्स अप्लाई किया तो इस बॉडी की स्टेट चेंज होनी चाहिए। तो कहा गया as you apply the external force the state of body will change, लेकिन चेंज नहीं हुई। हमने कहा ठीक है, थोड़ा और फोर्स लगाते हैं, हमने टू न्यूटन का लगाया, तब भी नहीं चेंज हुई। क्यों नहीं चेंज हुई भाई? कोई तो है जो इसको रोक रहा है। तो इसका मतलब, अच्छा हमने और फोर्स बढ़ाया, थ्री न्यूटन लगाया, फोर न्यूटन लगाया, फोर न्यूटन तक लगाया, लेकिन बॉडी की स्पीड चेंज नहीं बढ़ी या बॉडी नहीं चली। लेकिन जैसे ही फोर्स से थोड़ा सा बढ़ाया, बस बढ़ाया ही था कि बॉडी चलने वाली थी, बस अब चली कि तब चली, लेकिन चली नहीं। तो इसका मतलब होता है कि जब हम फोर्स लगाते हैं बॉडी फिर भी मूव नहीं कर रही है, तो मतलब तो है कि कोई ना कोई फोर्स जो इसको रोक रहा है, that is a frictional force. यानी जब कोई बॉडी किसी सरफेस के मूव करती है या मूव करने की टेंडेंसी रखती है, टेंड्स टू मूव, भाई ये बॉडी नहीं चल रही है ठीक है, लेकिन मूव करना चाहती है, तभी तो हम जरा सा फोर्स बढ़ाते हैं तो मूव कर जाती है, तो उसी को हम कहते हैं फ्रिक्शनल फोर्स, ठीक है। रीजन क्या होता है अभी इसके बारे में बात करेंगे, थोड़ा सा लिखिएगा, बुक में लिखा हुआ है whenever body moves or tends to move, लिखिए whenever a body moves or tends to move, move करती है या मूव करने की टेंडेंसी रखती है, tends to move over the surface of another body, over the surface of another body, A force comes, a force comes into play, the, a force comes into play which act parallel to the surface of contact, which acts parallel to the surface of contact and opposes the relative motion, and opposes the relative motion, and opposes the relative motion. This opposing force is called frictional force. This opposing force is called frictional force. देखिए, अगर हम इस बॉडी पे एक, एक फोर्स लगा दें, ये ऐसे, ये आपका अप्लाइड फोर्स है। ये क्या है? अप्लाइड फोर्स है। तो फ्रिक्शनल फोर्स दोनों के जो सरफेस ऑफ कांटेक्ट है उसमें बिल्कुल उसके अपोजिट लगेगा। ये है फ्रिक्शनल फोर्स, फ्रिक्शनल फोर्स। देखिए ध्यान से, जब हमने वन न्यूटन का फोर्स लगाया था तो बॉडी नहीं चली थी, मतलब अपोजिट में वन न्यूटन फोर्स लगना शुरू हो गया होगा। अगर मैंने इधर से वन न्यूटन लगाया होता, अपोजिट में टू न्यूटन लगता, तो बॉडी अपोजिट चलना शुरू कर देती। हमने दो न्यूटन लगाया तो दो न्यूटन अपोजिट लगना शुरू हो गया होगा। फोर न्यूटन तक अपोजिट में फोर न्यूटन लगना शुरू हो गया होगा। मतलब हम कह सकते हैं कि फ्रिक्शनल फोर्स एक सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स है, उतना ही वो अपोज करता है जितना उसको जरूरत होती है। ठीक है, ये नहीं है कि अब हम लगा रहे हैं वन न्यूटन अपोजिट लग रहा है टू न्यूटन, जी नहीं। अब ये रीजन क्या है भाई, क्यों ये फोर्स लग रहा है? तो हमने जनरल बोलचाल की भाषा में पढ़ा है कि दो सरफेस अगर, अ, रफ हैं, खुरदुरे टाइप के हैं, तो उनके बीच फोर्स लगता है। ठीक है, अगर ये प्लेन है, चिकने हैं, बिल्कुल स्मूथ है, तो फ्रिक्शनल फोर्स नहीं लगता। चलिए मैं, मैं, मैं मान लेता हूं आपको एक बढ़िया सी मेज आपके पास है सनमाइका की, उसके ऊपर माइका होती है ना, बिल्कुल चिकनी सी, उसके माइका जानते हो ना, सनमाइका होती है। अरे मेज के ऊपर बढ़िया चमकदार जो लगाया जाता है वो क्या कहलाता है? उसको सनमाइका ही कहते हैं ना। वो एक माइका होती है ना चिकनी, ठीक है। उसके ऊपर आपने क्या किया, एक कागज रखा और उसको हल्का सा भी ऐसे धक्का मारोगे कागज चलना शुरू कर देगा। क्यों? या अपनी बुक रख दीजिए और बुक को धक्का मारोगे चलना शुरू कर देगा। क्यों? क्योंकि दोनों सरफेस स्मूथ है। चलिए, अगर आप पानी डाल देते हैं उसके ऊपर तो स्मूथनेस बढ़ती है घटती है, और चिकना हो जाता है वो। अब अब अपनी पेपर रख दीजिए, फिर धक्का मारिए, पेपर चिपक जाएगा उसी में।
तो इसका मतलब ये हो गया कि दोनों के जो मॉलिक्यूल्स हो गए वो चिपक गए, अब वो आपस में चल नहीं पा रहे, जबकि स्मूथनेस तो कम हो गई, सॉरी बढ़ गई, स्मूथनेस बढ़ गई उसकी, Friction कम हो गया। तो ये तो मेरी जो डेफिनेशन है तो गलत हो गई कि दो सरफेस के स्मूथ होने से Friction कम हो जाता है। तो हमने कहा एक्चुअली जो Friction होता है, जो फ्रिक्शनल फोर्स होता है, ये एक मॉलिक्यूलर फोर्स है। ये कैसा फोर्स है? एक एटॉमिक फोर्स है, एक मॉलिक्यूलर फोर्स है। कैसे? देखिए, एक सरफेस रफ था, हाँ लगभग रफ सरफेस के बीच लगता है ज्यादा, एक दूसरा सरफेस रफ है। जब इन दोनों सरफेस को कांटेक्ट में लाए तो जो इसके रफ मॉलिक्यूल होते हैं वो एक दूसरे से ऐसे थोड़ा सा एक दूसरे में ऐसे धंस जाते होंगे, ऐसे हल्का सा। और जब हम एक को मूव कराते हैं तो मान लिया ऐसे धंस गए और हम इसको मूव कराना चाहते हैं, तो जब मूव कराएंगे तो हमको फोर्स लगाना पड़ेगा ना, और जैसे हम ताकत लगाएंगे तो हो सकता है इसके कुछ इलेक्ट्रॉन टूट के इस पे आ गए हों <clears throat> या इसके इलेक्ट्रॉन टूट के इधर आ गए हों, ये हो सकता है ना। हाँ नहीं हो सकता अलग बात, लेकिन हो सकता है। लेकिन जब इसके इलेक्ट्रॉन टूट के इधर आ गए होंगे तो इसका नेचर कैसा हो गया होगा? पॉजिटिव। इसका कैसा हो गया है? नेगेटिव। अब दोनों के बीच फोर्स कितना कैसा लगेगा? अट्रैक्शन। तो ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करने लगे। अब अट्रैक्शन है और हम उसे मूव कराना चाहते हैं तो हमें फोर्स लगाना पड़ेगा। तो एक्चुअली में जो फ्रिक्शनल फोर्स होता है वो due to atomic and molecular force लगता है, ठीक है। तो जनरल डेफिनेशन है ये, तो समझने के लिए लिखना नहीं आपको है कि भाई जब दो सरफेस हैं, एक की बॉडी पे हम हमने एक बॉडी पे फोर्स लगाया तो जो सरफेस के बीच में एक ऐसा फोर्स जो उस बॉडी के मोशन को अपोज करता है उसको हम फ्रिक्शनल फोर्स कहते हैं, ठीक है। और ये एक सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स होता है, बड़ा चालाक होता है। ये एक न्यूटन लगाता है तो कहता है हम एक ही न्यूटन लगाएंगे। तो एक नोटिंग करके आप लिख लीजिएगा, एक नोट लिखिए। देखिए नोट में लिखना क्या है, हम अगर आपसे कहें Friction की डायरेक्शन किधर होती है तो आप कहेंगे Friction की डायरेक्शन अप्लाइड फोर्स के अपोजिट होती है, यही कहेंगे ना आप। चलिए एक एग्जाम्पल लेते हैं, देखिए ध्यान से। आपने देखा होगा ग्रास काटने वाली एक मशीन होती है, घास काटने वाली मशीन होती है। कैसे आप चलाते हैं उसको? मशीन ऐसे सरफेस पे चलती है और आप ऐसे पकड़ते हैं उसको ऐसे, है ना, कि आप लेट के चलाते हैं ऐसे, <clears throat> आप ऐसे हैंडल पकड़ते हैं ना उसका और ऐसे चलाते हैं और ट्राली नीचे चलती है। चलिए ये हम घास का मैदान रख लेते हैं, ये घास का मैदान है और ये आपकी ट्रॉली है जिसको आप चला रहे हैं। आपने फोर्स इधर लगाया है ना, फोर्स की जो लाइन ऑफ एक्शन है आपकी वो इधर की तरफ, ये अप्लाइड फोर्स है, ये अप्लाइड फोर्स है। क्या Friction इसके अपोजिट लगेगा?
यानी friction अप्लाइड फोर्स के अगेंस्ट नहीं लगता, मोशन ऑफ द बॉडी के अगेंस्ट लगता। हाँ, मतलब जब हम इसको ऐसे जो है फोर्स लगा रहे थे तो जो ग्रास रोलर था ये इधर की ओर चल रहा था, ये डायरेक्शन ऑफ मोशन है, डायरेक्शन ऑफ मोशन है, तो इसके अपोजिट friction लगता है, ये फ्रिक्शनल फोर्स है। अब आप कहेंगे ये बताइए, चलिए मैं मान लेता हूं, तो मैं इस, इस फोर्स को निकालूंगा क्या, कैसे? भाई फोर्स की वैल्यू वेलोसिटी के इक्वल तो हो नहीं जाएगी, फोर्स को इक्वेट किससे करेंगे, फोर्स से इक्वेट करेंगे। तो एक्चुअली में जो आप फोर्स लगा रहे हो ना, ये हॉरिजॉन्टल से आप थीटा डायरेक्शन में लगा रहे हो, तो आप जिधर की ओर बॉडी जा रही है उधर कौन सा फोर्स लगा रहे हो, एफ कॉस थीटा, थीटा से लगा हुआ कंपोनेंट कॉस होता है, उसके परपेंडिकुलर साइन होता है, ठीक है। तो आप एफ, हाँ लिख के देखिए, इसको लिखिए, देखिए कैसे हुआ, दूसरी तरीके से समझ लीजिए, इसको रटिए नहीं, देखो ध्यान से, इधर देखो, नहीं मैं मान लेता हूँ कंफ्यूज है, इधर समझिएगा एक सेकंड। देखो अगर मैं इस ट्रायंगल को ऐसे कंप्लीट कर दूं तो ये एफ एक्स हो गया, एफ एक्स। अगर मैं कॉस थीटा लेता हूं तो आएगा बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो एफ एक्स की वैल्यू एफ कॉस थीटा आएगी। तो आप फोर्स को इक्वेट फोर्स से ही करेंगे, लेकिन अगर हम ये रट लें कि जो फ्रिक्शनल फोर्स होता है हमेशा opposite to the, uh, applied force होता है, ये नहीं है। हाँ अप्लाइड फोर्स होता है, लेकिन ये वो कंपोनेंट, हाँ तो एक, एक, एक नोटिंग में लिख लीजिएगा, frictional, friction, friction has a direction, friction has a direction opposite to the intention of motion of body, intention of motion of body, body का इंटेंशन जिधर मूव करने का है। ये जरूरी नहीं है कि फोर्स लगाने से बॉडी चल ही देगी, बॉडी चल भी सकती है और नहीं भी चल सकती है। उसका जिधर की ओर इंटेंशन होता है उसके अपोजिट friction लगता है। कभी-कभी देखिए बॉडी आगे चलती है और friction भी आगे लगता है। बोले ये कैसे होता है? आप अगर एक्सेलरेटिंग बॉडी, कभी आप गाड़ी में बैठे हो और गाड़ी एक्सेलरेट कर रही हो तो कभी-कभी देखा होगा पीछे की ओर धक्का लगता है वो, तो पीछे हो गया तो friction किधर लगेगा?
आगे की ओर, जबकि हम ऑलरेडी उसी डायरेक्शन में जा रहे हैं। होता ही नहीं होता है। कभी कभी गाड़ी में आप बैठे हैं, गाड़ी में ब्रेक वेक लग गई है तो हम पीछे की ओर स्लिप करने की टेंडेंसी रखते हैं तो Friction आगे लगने लगता है। तो जिधर हमारा इंटेंशन ऑफ मोशन होता है Friction उसके अपोजिट लगता है, ठीक है। अब हमने अभी एक न्यूटन का फोर्स लगाया था, बॉडी नहीं चली थी, दो तीन चार तक लगाया, बॉडी नहीं चली, क्या Friction नहीं लगा उसमें? Friction था। वो कौन सा Friction था? वो स्टैटिक Friction था। तो लिखिए स्टैटिक Friction, स्टैटिक Friction यानी कि दो बॉडी, लिखिए <clears throat> the force of friction, the force of friction which comes into play, a force of friction which comes into play between two bodies, between two bodies before, before one body, before one body actually starts moving, before one body actually starts moving over the other, actually starts moving over the other is called the static friction, is called the static friction. और ब्रैकेट में लीजिएगा F S, S indicate for the static, F S. नीचे लिखो it is self adjusting force, it is self adjusting force, यानी ये एक बॉडी, एक सरफेस है, मैं मान लेता हूं रफ सरफेस है क्योंकि Friction रफ सरफेस पे ज्यादा लगता है। ये एक बॉडी है, हमने ये फोर्स लगाया एफ, ये वो अप्लाइड मैक्सिमम फोर्स है जो बॉडी को बस मूव कराने ही वाला है। Body just about to move, move नहीं कर रही है, लेकिन होता धक्का लगाया, चली चली चली, चली नहीं, लेकिन वो वाला फोर्स है। तो ये फ्रिक्शनल फोर्स अपोजिट लगेगा एफ एस, ये आपका सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स है। जब वन न्यूटन का फोर्स हमने लगाया था तो अपने आप वन न्यूटन अपोजिट लगा था, दो न्यूटन लगाया तो दो लगा, चार लगाया तो चार लगा, चार आपका मैक्सिमम फोर्स था। इसके बाद जैसे आप फोर्स लगाएंगे वैसे बॉडी चल देगी, ठीक है। इसको लिमिटिंग Friction कह सकते हैं, इसको हम क्या कह सकते हैं? लिमिटिंग Friction कह सकते हैं। अब लिखिए काइनेटिक और डायनेमिक Friction, काइनेटिक और डायनेमिक Friction. अगला है काइनेटिक और डायनेमिक Friction.
काइनेटिक और डायनेमिक Friction. देखिए अभी हम बॉडी पे 4 न्यूटन फोर्स लगा रहे थे, <clears throat> बॉडी नहीं चल रही थी, हमने 4 से जरा सा बढ़ाया, 4.001 थोड़ा बढ़ाया, बॉडी चल दी, बॉडी चल दी, हमने बॉडी को छोड़ दिया, चलती रहेगी तो क्या करना पड़ेगा, वो चलती तो नहीं रहेगी, लगातार आपको फोर्स लगाते रहना होगा। क्यों? क्योंकि कोई ना कोई है जो उसको रोकने का प्रयास कर रहा है। वो कौन है? वो अभी भी Friction है, लेकिन क्या फोर्स थोड़ा कम लगाना पड़ेगा या उतना ही लगाना पड़ेगा जितना आप कम, जब बॉडी चल देती है तो फोर्स थोड़ा सा कम लगाना पड़ता है। तो हम कह सकते हैं कि जो डायनेमिक Friction होता है वो स्टेटिक Friction से थोड़ा सा कम होता है। जैसे कोई गाड़ी है, स्टार्ट नहीं हो रही, आप धक्का मारते हैं तो जब तक वो पहिया घूमना नहीं शुरू करता तब तक वो फोर्स ज्यादा लगता है, लेकिन पहिया घूमना शुरू कर देता है तो फोर्स थोड़ा कम लगाना पड़ता है, लेकिन लगाना तो पड़ता है। तो वो कौन सा Friction है? वो डायनेमिक Friction है। कितना लगाना पड़ेगा? जितना डायनेमिक फ्रिक्शनल फोर्स है उतना ही आपको फोर्स लगाना पड़ेगा। तब क्या होगा, बॉडी कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करती रहेगी। अगर आपने उसे ज्यादा लगा दिया तो बॉडी एक्सेलरेट हो जाएगी, ठीक है। तो काइनेटिक Friction क्या होता है कि जब बॉडी मूव करने लगती है, मूव करने लगती है तो उसके मूवमेंट को एक कांस्टेंट वेलोसिटी चलाने के लिए आपको लगातार एक फोर्स लगाते रहना पड़-, पड़ता है, उसी को हम कहते हैं काइनेटिक Friction. तो लिख लीजिएगा, the force of friction, the force of friction which comes into play, the force of friction which comes into play, comes into play when a body is in the state of steady motion, when a body is in the state of steady motion over the surface of another body, over the surface of another body is called kinetic or dynamic friction, is called kinetic or dynamic friction. इसको हम FK से डिनोट करते हैं। एक्चुअली जो आपका FK होता है या FS होता है, जब बॉडी FS की कंडीशन में जब इक्विलिब्रियम स्टेट में होती है, जस्ट अबाउट टू मूव में, तो आपका स्टेटिक Friction भी अप्लाइड फोर्स के बराबर होता है और ये डायनेमिक Friction भी अप्लाइड फोर्स के बराबर होता है। कब? जब बॉडी चल दी और लगातार एक कांस्टेंट वेलोसिटी से आप मूव कराते रहे, रहेंगे तो आपका अप्लाइड फोर्स फ्रिक्शनल फोर्स के बराबर होगा। ठीक है, अब हम अप्लाइड फोर्स और फ्रिक्शनल फोर्स के बीच एक ग्राफ बनाने जा रहे हैं। लिखिए, graph between applied force and frictional force, graph between applied force and frictional force, graph between applied force, हम इसको F मान लेते हैं, एंड फ्रिक्शनल फोर्स, फोर्स। अब इसको हम कुछ नहीं मानेंगे क्योंकि ये फ्रिक्शनल फोर्स आपका कोई भी हो सकता है। जरा समझिएगा, बॉडी एक रफ सरफेस पे रखी हुई है, आपने वन न्यूटन का फोर्स लगाया, बॉडी नहीं चली। क्यों? क्योंकि वन न्यूटन एक इक्वल लग गया, टू न्यूटन लगाया, थ्री न्यूटन लगाया, तो हम जितना अप्लाइड फोर्स, ये अप्लाइड फोर्स है और ये फ्रिक्शनल फोर्स है, ये इधर है फ्रिक्शनल फोर्स, हम जानबूझ के यहां पर एफ एस या एफ के नहीं लिख रहे। देखिए जैसे अप्लाइड फोर्स लगाते हैं, जितना फोर्स आप अप्लाई करते हैं उतना ही फ्रिक्शनल फोर्स उसमें लगने लगता है, यानी कि ये लगातार फ्रिक्शनल फोर्स बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, कब तक? जब तक बॉडी अपनी लिमिटिंग इक्विलिब्रियम में नहीं आ जाएगी। लिमिटिंग इक्विलिब्रियम का मतलब होता है body just about to move, अब मूव कि तब मूव, लेकिन मूव नहीं। तो ये आपका मैक्सिमम, ये अप्लाइड फोर्स है आपका ये, और ये मैक्सिमम फ्रिक्शनल फोर्स है। इसको एफ एस भी लिख सकते हैं और इसको आप एफ एस मैक्स भी लिख सकते हैं, इसको एफ एस भी लिख सकते हैं और एफ एस मैक्स भी लिख सकते हैं आप। समझ में आ गई बात? यानी यहां से यहां तक ये Friction चल रहा है, ये लगातार, ये क्या चल रहा है, ये Friction चल रहा है। यहां से यहां तक बॉडी स्टेटिक पोजीशन में रहेगी, तो ये कहलाता है स्टेटिक रीजन, स्टेटिक रीजन। सही मैं कह रहा हूं? अब बॉडी मूव करने की कंडीशन में है, अब जैसे ही फोर्स अप्लाई थोड़ा बढ़ाएंगे बॉडी चलना शुरू कर देगी, Friction घटेगा या बढ़ेगा? घटेगा। Friction जैसे ही बॉडी चलना शुरू कर दी घटेगा। कितना घटेगा कि आराम से बैठ जाओ बॉडी चलती रहेगी, थोड़ा सा घटेगा। तो देखिए जरा, थोड़ा सा इसको हल्का सा नीचे कर दीजिए, घट गया।
अरे अब इतना करेंगे तो दिखेगा नहीं ना। अब अगर हम मॉलिक्यूल बनाए एक छोटा सा, हम कहेंगे देखो मॉलिक्यूल बना हुआ है तो कहेंगे दिखेगा दिखेगा नहीं, तो हम मॉलिक्यूल इतना बड़ा बनाते हैं ना इलेक्ट्रॉन, हम इलेक्ट्रॉन हम जब, चलिए कोई बात नहीं, उससे कोई वैल्यूज मतलब नहीं है, तो दिखे इसलिए हमने इसे गिराया। यानी यहां पर हम पहुंच गए, ये आपका काइनेटिक फ्रिक्शनल फोर्स है, ये क्या है, एफ के है। अब आपको लगातार कितना फोर्स लगाना है, इतना ही फोर्स लगातार आपको लगाते रहना है, ये एफ के के बराबर लगातार। तो यहां से यहां तक तो स्टेटिक रीजन था, इसके आगे ये डायनेमिक रीजन है, डायनेमिक, समझ में आई बात। अब देखिए कोफिशिएंट ऑफ friction, अगला है कोफिशिएंट ऑफ friction. देखिए कोफिशिएंट ऑफ friction होता क्या है, ऑफ friction जरा समझिएगा, ये एक रफ सरफेस है, उस पर हमने एक बॉडी, बार बार रफ सरफेस बोल देते हैं, ये एक सरफेस है क्योंकि हमने कहा था रफनेस तो ठीक है, लेकिन मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूलर अरेंजमेंट पे भी डिपेंड करता है friction. देखिए ध्यान से, ये इसका वेट नीचे की ओर एक्ट करता है और रिएक्शनरी फोर्स ऊपर की ओर एक्ट करता है। हमने एक फोर्स अप्लाई किया, ये अप्लाइड एफ क्या है यहां पर, अप्लाइड फोर्स है, अप्लाइड फोर्स है, और हमने मान लिया कि बॉडी जो है वो लिमिटिंग इक्विलिब्रियम के कंडीशन में है, तो इसका फ्रिक्शनल फोर्स इधर की ओर लगता है। अब जरा समझने की कोशिश करिएगा, आप बैठे हुए हैं ट्रेन की सीट पे, मतलब डिब्बे में बैठे हुए हैं, और बगल में कोई आपके बैठ गया, थोड़ी सी जगह है, अक्सर कहे एक्सक्यूज मी भाई साहब थोड़ा सा बैठा लीजिए, भाई साहब ने थोड़ा सा बैठा लिया उनको, तो बगल वाला क्या करेगा, धीरे से आपको ऐसे धक्का मारने की कोशिश करेगा, नहीं करेगा? करेगा ना धक्का मारने की कोशिश। अभी आपको वो कभी ट्रेन में नहीं बैठे हो, बैठा हो ना, थोड़ी जगह हो, आप जब बैठते हो तो कोशिश क्या करते हो, पूरा बैठ जाऊं, तो थोड़ा धीरे से उसको धक्का मारते हो ना, तो वो क्या करता है, खिसक जाता है, वो नहीं खिसकता है, वो थोड़ा सा ताकत लगाने की कोशिश करता है, लेकिन अगर चिकनी सीट है तो वो खिसक जाएगा। अगर वो हैवी पर्सनालिटी है तो आप उसको नहीं खिसका पाओगे। यानी friction कुल मिलाकर के किस पर डिपेंड करता है, M G, M G मतलब रिएक्शन फोर्स, क्योंकि आपको अपना वेट क्यों महसूस होता है, because of your reaction force. तो friction जो होगा that is proportionate to reaction force. Frictional force हमेशा रिएक्शन फोर्स के प्रोपोर्शनेट होता है, इक्वल तो नहीं कह सकते हैं। हम कहना वेट ही चाहते हैं, लेकिन किसी बॉडी का वेट जो है एक्सपीरियंस होता है due to the reaction force acting on the body. तो जब हम F S is equal to करेंगे तो एक कांस्टेंट आएगा म्यू। ये स्टेट कौन सी है, लिमिटिंग इक्विलिब्रियम की स्टेट है, तो इसको म्यू एस इंटू आर लिख देते हैं और mu S is equal to F S upon R. तो ये जो म्यू एस है ना, इसी को mu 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 M E U कह सकते हैं आप। नहीं, नहीं, वो न्यू होता है, ये ऐसे बता रहे हो ना, ये, ये, ये न्यू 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 होता है, एन ई डब्ल्यू टाइप का, ये म्यू है। ये हमने जो यू होता है, यू, यू बनता है, यू को ऐसे खड़ा कर दीजिए तो न्यू बन जाता है, ऐसे बनाया देखिए ये यू बनता है ना, ये ऐसे बन जाता है न्यू, तो ऐसे जल्दी बना दिया जाता है ऐसे। ये म्यू है, म्यू, तो ये म्यू एस है। तो म्यू एस क्या है, लिखिए ये mu S is coefficient of friction, coefficient of friction, कौन सा friction, static friction, static friction. और अगर हम कहें कि एक्चुअली स्टैटिक friction क्या होता है, डेफिनेशन हम पूछना चाहें तो आप कहेंगे the ratio between the limiting frictional force to the reactionary force, कह सकते हैं। तो लिख लीजिए definition, it is the ratio of, हाँ हाँ, एफ एस बाई आर तो होगा ही होगा, अच्छा, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं। देखिए अगर आपने आर बाई एफ एस कर दिया तो उसको वन बाई कर दो तो एफ एस बाई आर हो जाए, क्या फर्क होता है, खैर वो करिए नहीं। लिखिए नीचे लिखिए, it is ratio of limiting friction to the normal reaction, limiting friction to the normal reaction, ठीक है।
अब देखिए, अगर यही बॉडी चल रही होती तो क्या Friction नहीं लगता? तो एक नोट लिख लीजिएगा, if body is moving, if body is moving then for kinetic friction, kinetic friction, kinetic friction में यही चीज लिखी जाएगी, लेकिन वहां पर आप केवल म्यू के लिख देंगे। तो F K is equal to mu K into R, ये काइनेटिक Friction होता है। मतलब Friction वही है, केवल उसको इंडिकेट करने के लिए हम स्टैटिक और काइनेटिक लिखते हैं, ठीक है। अब लिखिए एंगल ऑफ Friction, बहुत नए नए वर्ड हैं, ध्यान रखिएगा, तो ध्यान से पढ़िएगा। Angle of friction, angle of friction, देखिए एंगल ऑफ Friction होता क्या, पहले समझने की कोशिश करिएगा आप। फिर हम आपको ट्रेन की बोगी में बैठा देते हैं सीट पे, आप बैठ गए, आपका रिएक्शन फोर्स ऊपर की ओर काम कर रहा है, आपको हम, हम भी बगल में बैठ गए थोड़ी जगह पे, हम चाहते हैं ज्यादा जगह बैठे तो आपको ऐसे धक्का मार रहे हैं, धीरे से ऐसे खिसका रहे हैं, तो आप क्या कोशिश करेंगे, आपका Friction किधर क्यों लगेगा, हमारी जिधर हम फोर्स अप्लाई कर रहे हैं उधर ही लगेगा ना, अपोजिट। हम तो ऐसे धक्का मार रहे हैं ना, Friction इधर लगेगा। जब आपको धक्का मारेंगे तो आप किधर झुकने की कोशिश करेंगे, घटना ना पड़े, आप मेरी तरफ ही झुकेंगे ना। कितना झुकेंगे, क्यों झुकेंगे, अपने रिएक्शन फोर्स और अपने ऊपर लगने वाले फ्रिक्शनल फोर्स को बैलेंस करने के लिए झुकेंगे आप। एक तो आपको अपनी कमर भी रोकनी पड़ रही है, वो धक्का मार रहे हैं आपको, और एक आपका वेट भी है, तो आप बस क्या ऐसे धक्का हमको मारने की कोशिश करेंगे, तो ये क्या होगा, ये रिजल्टेंट होगा किसका, आपके ऊपर लगने वाले रिएक्शन फोर्स और आप पे लगने वाले फ्रिक्शनल फोर्स का। सही मैं कह रहा हूं? थोड़ा प्रैक्टिकली आप मेज, आप कुर्सी में बैठे हुए हैं, हम इधर बगल में बैठ जाए, वो आपको ऐसे धक्का मारें तो, और आप चाहें कि कुर्सी से गिर जाओगे ऐसे तो, और आप बैठे रहना चाहते हो तो आप किधर झुकेंगे, इधर ही झुकेंगे ना, जिधर हम धक्का मार रहे हैं। कितना झुकेंगे, क्यों झुकेंगे, एक तो आप अपने रिएक्शन फोर्स को बैलेंस रखना चाहते हैं क्योंकि ऐसे बैलेंस बिगड़ रहा है आपका, आप, और दूसरी बात Friction फोर्स को बैलेंस करना चाहते हैं, तो आप उतना फोर्स लगाएंगे resultant of reaction force and frictional force. समझ में आई बात? देखो ध्यान से, ये है आपका, ये है आप, आपका नहीं आप, और ये आप बैठे हुए हैं, एक कोई बॉडी है, ये बॉडी का वेट है जो कि रिएक्शन फोर्स के बराबर होता है। रिएक्शन का मतलब ही होता है weight, because weight is experience because of the reaction. अगर रिएक्शन कम है तो वेट आपको कम एक्सपीरियंस होता है। अब देखिए हमने इधर फोर्स अप्लाई किया, अब आप कहेंगे आप तो इधर मार, इधर धक्का मार रहे थे, धक्का ही मारना मान लिया, हमने फोर्स अप्लाई किया तो Friction किधर लगेगा, अपोजिट। आप बैलेंस में रहना चाहते हैं, आप स्टैटिक इक्विलिब्रियम में हैं, तो आपको इन दोनों के रिजल्टेंट के बराबर यहां पर एक ये अप्लाइड फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन है, ठीक है, आपको यहां पर कैसे डायग्राम बनाए, ए, ये रिएक्शन फोर्स लगाना पड़ेगा, ये रिएक्शन है। एस क्या है, S is the resultant of R and F S. समझ आई बात? यानी एस क्या यहां पर है, S is resultant of R and F S कह सकते हैं हम। ये रिजल्टेंट are से जो एंगल बनाता है उसी को एंगल ऑफ Friction कहते हैं। तो हम लैंग्वेज भी लिख सकते हैं, आप लिखेंगे here S is the resultant of R and F S, तो the angle between R and S is known as angle of friction. लिखिए the angle between R and F S, sorry R and S, R and S is called angle of friction. और अगर इसकी वैल्यू निकालना चाहें, जरा डायग्राम को ध्यान से देखिए आप, ये आपने पैरेललोग्राम कंप्लीट कर दिया, जहां पर थीटा है इसमें अगर आप tan थीटा लगा देते हैं तो tan थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। परपेंडिकुलर क्या है, एफ एस, ये है ना ये, तो एफ एस और बेस क्या है यहां पर है आर, और एफ एस को भी हमने कहा है mu S into R upon R, R R cancel out, तो म्यू एस हो गया, नहीं कह सकते हैं आप। तो आपने क्या देखा कि जो tangent of angle of friction होता है वो आपका कोफिशिएंट ऑफ Friction के बराबर होता है, ठीक है। यानी आप कह सकते हैं thus the coefficient of friction of friction is equal to the tangent of tangent of angle of friction, angle of friction, ये कहा जा सकता है, ठीक है।